नमस्कार दोस्तों, जय स्री कृष्ण स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल आत्म ग्यान में मैं पंडित अनुष्तिवारी आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज हम आपको ब्रहस्पतिवार की कथा सुनाएंगे तो कथा की ओर चलते हैं? गुरुवार ब्रत करने से ब्रहस्पत देवता प्रशन होते हैं यह ब्रत अतियंत फलदाई है अगनि पुराण के अनुषार अनुराधान अछत्र युक्त गुरुवार से आरम करके साथ गुरुवार ब्रत करने से ब्रहस्पत ग्रह की हर पीड़ा से मुक्ति मिलती है। ब्रहस्पत इवार ब्रत कथा। प्राचीन समय की बात है। एक नगर में एक बड़ा ब्यापारी रहता था। वह जहाजों में मान लदवा कर दूसरे देशों में बेचा करता था। जिस प्रकार अधिक धन कमाता था, उसी प्रकार जी खोल कर वह दान भी करता था। परंत उसकी पतनी अतियंत कंजूस थी, वह किसी को एक दमडी भी नहीं देने देती थी। एक बार सेथ जब दूसरे देश ब्यापार करने गया, तो पीछे से ब्रहस्पति देव ने साध्व वेश में उसकी पतनी से भिच्छा मांगी। ब्यापारी की पतनी ब्रहस्पति देव से बोली है साध्व महराज, मैं इस दान पुन्ने से तंग आ गई हूँ। आप कोई ऐसा उपाय बताएं जिससे मेरा सारा धन नष्ट हो जाए, और मैं आराम से रह सकूँ। मैं या धन लुटता हुआ नहीं देख सकती। ब्रहस्पत देव ने कहा हे देवी, तुम बड़ी भी चित्र हो, संतान और धन से कोई भी दुखी होता है क्या। अगर अधिक धन है तो इसे सुभ कार्यों में लगाओ, कुवारी कन्याओं का विवाह कराओ, बिद्याले और बाग बकीचों का निर्मार कराओ, ऐसे पुन्य कार्य करने से तुम्हारा लोग पर लोग सार्थक हो सकता है। परंतु साधु की इन बातों से ब्यापारी की पतनी को खुसी नहीं हुई। उसने कहा मुझे ऐसे धन की आवस्यक्ता नहीं है जिससे मैं दान में देदू। तब ब्रहस्पत देव बोले यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो तुम एक उपाय करना। साथ ब्रहस्पत इवार घर को गोबर से लीपना। अपने केसों को पीली मिट्टी से धोना। केसों को ध्योते समय सनान करना। ब्यापारी से हजामत बनवाने को कहना। भोजन में मांस मदिरा खाना। कपड़े अपने घर धोना। ऐसा करने से तुम्हारा सारा धन नष्ट हो जाएगा। इतना कहकर ब्रहस्पत इव अंतरध्यान हो गए। ब्यापारी की पतनी ने ब्रहस्पत इव के कहे अनुसार सात ब्रहस्पत इवार वैसा ही करने का निश्चय किया। केवल तीन ब्रहस्पतिवार बीते थे कि उसकी समस्त समधन समपति नश्ठ हो गई और वह परलोग सिधार गई जब व्यापारी वापस आया तो उसने देखा कि उसका सब धन नश्ठ हो चुका है और वह बरबाद हो चुका है उस ब्यापारी ने अपनी पुत्री को सांतोना दी और दूसरे नगर में जाकर बस गया वहाँ वह जंगल से लकडी काट कर लाता और सहर में बेशता इस तरह हुआ अपना जीवन ब्यतीत करने लगा एक दिन उसकी पुत्री ने दही खाने की इच्छा प्रगट की लेकिन ब्यापारी के पास दही खरीदने के पैसे नहीं थे वह अपनी पुत्री को आस्वासन देकर जंगल में लकडी काटने चला गया वहाँ पर एक ब्रच के नीचे बैट कर अपनी पूर्व दसा पर विचार कर रोने लगा उस दिन ब्रहस्पतिवार था तभी वहाँ ब्रहस्पतिदेव साधु के रूप में सेठ के पास आये और बोले हे मनुष्य तु इस जंगल में किस चिंता में बैठा है तब व्यापारी बोला हे महराज आप सब कुछ जानते हैं इतना कहकर व्याहानी सुना कर रो पड़ा ब्रहस्पतिदेव बोले देखो वेटा तुम्हारी पतनी ने ब्रहस्पतिदेव का अपमान किया था इसी कारण तुम्हारा यहा हाल हुआ है लेकिन अब तुम किसी प्रकार की चिंता मत करो तुम गुरुवार के दिन ब्रहस्पतिदेव का पाठ करो दो पैसे के चने और गुड को लेकर जल के लोटे में सक्का डाल कर अमरत और प्रशाद अपने परिवार के सदस्यों और कथा सुनने वालों में बाट दो सोयम भी प्रशाद ग्रहन करो भगवान तुम्हारा अवस्य कल्यान करेंगे साधु की बात सुनकर ब्यापारी बोला महाराज मुझे तो इतना भी नहीं बसता कि मैं अपनी पुत्री को दही लाकर दे सकूँ इस पर साधुजी बोले तुम लकडियां सहर में बेचना तुम्हें लकडियों के दाम पहले से चौगने मिलेंगे जिससे तुम्हारे सारे कारे सिद्ध हो जाएंगे उसने लकडियां काटियां और सहर में बेचने के लिए चल पड़ा उसकी लकडियां अच्छे दाम में बिक गई जिससे उसने अपनी पुत्री के लिए दही लिया और गुरु आर की कथा है तो चना गुरु लेकर कथा की और प्रशाद माट कर स्वयम भी खाया उसी दिन से उसकी सभी कठनाईयां दूर होने लगी परंत अगले ब्रहस्पतिवार को वह कथा करना भूल गया अगले दिन वह के राजा ने एक बड़े यग्य का आयोजन कर पूरे नगर के लोगों के लिए भोजन का आयोजन किया राजा की आग्या सुन अनुसार पूरा नगर राजा के महल में भोज करने गया लेकिन व्यापारी वा उसकी पुत्री तनिक बिलंब से पहुँचे अताह उन दोनों को राजा ने महल में ले जाकर भोजन कराया जब वे दोनों लोटकर आये तब राणी ने देखा कि उसका खूटी पर टंगा हार गायव है राणी को ब्यापारी और उसकी पुत्री पर संद्रे हुआ उसका हार उन दोनों ने ही चुराया है राजा की आज्या से उन दोनों को कारावास की कोठरी में कैद कर दिया गया कैद में पढ़कर दोनों अतियंद दुखी हुए वहाँ उन्होंने ब्रहस्पति देवता का इसमान किया ब्रहस्पत देवता ने प्रगट होकर ब्यापारी को उसकी भूल का अभास कराया और उन्हें सलाह दी की गुरुवार के दिन कैत खाने के दर्वाजे पर तुम्हें दो पैसे मिलेंगे उनसे तुम चने और मुनक्का मंगवा कर बिधपूर्बग ब्रहस्पत देवता का पूँजन करना तुम्हारे सब दुख दूर हो जाएंगे ब्रहस्पत वार को कैत खाने के दौर पर उन्हें दो पैसे मिले बाहर सडक पर एक इस्त्री जा रही थी ब्यापारी ने उसे बुला कर गुड और चने लाने को कहा इस पर वाहिस्त्री बोली मैं अपनी बहु के लिए गहने लेने जा रही हूँ मेरे पास समय नहीं है इतना कहकर वाहत चली गई थोड़ी देर बाद वहां से एक और इस्त्री निकली ब्यापारी ने उसे बुला कर कहा हे बहन मुझे ब्रहस्पत वार की कथा करनी है तुम मुझे दो पैसे का गुड चना ला दो ब्रहस्पत देव का नाम सुनकर वाहिस्त्री बोली भाई मैं तुम्हे अभी गुड चना लाकर देती हूँ मेरा एक लवता पुत्र मर गया है मैं उसके लिए कफन लेने जा रही थी लेकिन मैं पहले तुम्हारा काम करूंगी उसके बाद अपने पुत्र के लिए कफन लाऊंगी वाहिस्त्री बाजार से ब्यापारी के लिए गुड चना ले आई और स्वयम भी ब्रहस्पत देव की कथा सुनी कथा के समाप्त होने पर वाहिस्त्री कफन लेकर अपने घर गई घर पर लोग उसके पुत्र की लाश को राम नाम सत्य है कहते हुए समसान ले जाने की तैयारी कर रहे थे इस्त्री बोली मुझे अपने लड़के का मुख देख लेने दो अपने पुत्र का मुख देख कर उस इस्त्री ने उसके मुँँ में प्रशाद और चलनामरत डाला प्रसाद और चानाम्रत के प्रभाव से वह पुनह जीबित हो गया पहली इस्त्री जिसने ब्रहस्पति देव का निरादर किया था वह जब अपने पुत्र के बिवाह है तो पुत्र वदू के लिए गहने लेकर गलोटी और जैसे ही उसका पुत्र गोडी पर बैट कर निकला वैसे ही गोडी ने ऐसी उचाल मारी की वह गोडी से गिर कर मर गया यह देख इस्त्री रोक कर ब्रहस्पति देव से च्छमा याचना करने लगी उस इस्त्री की आचना से ब्रहस्पत देव साधुभेस में वहाँ पहुँच कर कहने लगे है देवी तुम्हें अधिक बिलाप करने की आवस्चक्ता नहीं है यह ब्रहस्पत देव का अनादर करने की कारण हुआ है तुम वापस जाकर मेरे भक्त से छमा मांग कर कथा सुनो तब ही तुम्हारी मनोकामना पूर्ण होगी जेल में जाकर उस इस्त्री ने ब्यापारी से माफि मांगी और कथा सुनी कथा के उपरांत वह प्रशाद और चलनामरत लेकर अपने घर वापस गई घर आकर उसने चाणामरत अपने मरत पुत्र के मुख में डाला चाणामरत के प्रभाव से उसका पुत्र जीवित हो उठा उसी रात ब्रहस्पत देव राजा के सपने में आया और बोले हे राजन तूने जिस ब्यापारी और उसके पुत्री को जेल में कैद कर रखा है वह बिल्कुल निर्दोस है तुम्हारी राणी का हार वहीं खूटी पर टंगा है दिन निकला तो राजा राणी ने हार खूटी पर लटका हुआ देखा राजा ने उस ब्यापारी और उसकी पुत्री को रिहा कर दिया और उन्हें आधा राज देकर उसकी पुत्री का विवाह उच्छ कुल में करवाकर दहेज में हीरे जवारात आज दिये तो दोस्तों ब्रहस्पतिवार की कथा सुनने मात्र से जो है ब्रहस्पति देव की क्रपा प्राप्त होती है आसा करता हूँ कि हमारे द्वारा सुनाई गई कथा आपको पसंद आई है अगर पसंद आई है तो क्रपा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पसंद आए तो लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें और कमेंट में जय गुरुदेव लिखकर हमारा आत्म विश्वास बढ़ाएं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय स्री कृष्ण